आज हम लोग देखेंगे कि घर में बहुत असान तरीके से उनली वन इंग्रेडियेंट के साथ हम एंटी टैनिंग क्यूप्स कैसे बना सकते हैं जो आपको एवरीडे लाइफ में सन टैन से चुटकाड़ा दिलाएगा और ये समर के लिए बहुत ही जादा बेनिफिशल है हमें चाहिए होंगे दो टमाटर और ग्रेटर जिसकी मदद से हम ग्रेट कर लेंगे टमाटर को और कुछ जरूरत की चीज़े हमने दो मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं आप चाहे तो एक बड़ा भी यूज़ कर सकते ह हमें टमाटर के स्कीन के साथ उसे ग्रेट कर लेना होगा ग्रेट कर लेने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखेगा अब हम इसका जूस निकाल लेंगे इसका जूस थोड़ा थीक है और इसका कलर ब्लड रेड है तो अब हम इसे आइस ट्रेम में लिकाल लेंगे अब हम इसे दीप फ्रीज में स्टोर कर लेंगे जब तक ये पूरी तरह से क्यूब में कनवर्ट ना हो जाए और निकालने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखेगा इसे अपने फेस पे अपलाई करने से पहले make sure आप अपने हेर को बांध ले और आपका फेस क्लीन हो अब हम लोग आइस ट्रे में से एक आइस क्यूब निकाल लेंगे और अपने फेस पे जेंटली इसे अपलाई करेंगे और अगर आपका फेस बहुत जादा सेंसिटिव है तो आप इसे किसी कॉटन के कपरे में लेके भी अपलाई कर सकते है आप इसे अपलाई करने के तुरंत बाद ही महसूस करोगे कि आपका स्केन बहुत फ्रेश फिल हो रहा है यह टैन रिमूव करने में भी बहुत जादा हेल्पफुल है अगर आप बाहर धूप से आके इसे अपलाई करते हैं तो आपका टैन रिमूव हो जाएगा और यह आपके सन बंड को भी हील करेगा यह आपके ब्लैकेट्स को भी काफी हद तक रिमूव करता है यह आपके पोर्स को टाइटनिंग करने में भी हल्प करता है जिससे आप यूथफुल फियरर स्किन पा सकते हैं अब आप नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं या किसी कॉटन के कपरे से भी वाइप आउट कर सकते हैं जिससा है झाल झाल